है कि एलो दोस्तों स्वागत आपका माय फार्मा टिप्स यूट्व चैनल पर आजम सुड़ों में किट मौक्स यलडी आइड्रॉप के बारे में पुरी जैन कर लेना ले किट मौक्स यलडी आइड्रॉप का में लियूज आपको से जुड़ी समस्या दूर करने में किया जात करने से पर एक छोटी से रिक्वेस्ट है अगर आप चैनल पर नहीं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और बिल आकन को भी प्रेस करें क्योंकि मैं आपके लिए ऐसे हेल्थ और मेडिसिन से जुड़ी वीडियो लाते रहता हूं तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं से यह डॉक्टर के परिची पर मिलने होना ड्रॉप है बात करते हैं इस ड्रॉप में मुझूद कंटेंड के बारे में किट मॉक्स यल्डी आइड्रॉप में लोटेप्रेडनॉल एटाबोनेट मॉक्जी और फ्लॉक्ससीन आई पीज यह कंटेंसा मोईस्टे इसमें मुझूद लोटेप्रेडनॉल एटाबोनेट यह एक स्टोराइड ड्रॉगे जो उन केमिकल मैसेंजर को रुपता है जो आखों में इंफेक्शन का कारण बनते हैं और यह आखों की सुजन से राहत भी देता है बात करते हैं इस ड्रॉप की उज़स के बारे में डॉक्टरी से किनके समस्या में इस्तमाल करते हैं इसे आख आने की समस्या आखों में एलर्जी होने की समस्या इसे यूवाइटिस क के बीच वाली परत पर पदे यह उच्छा के photograph करते इसे समस्य प्रकाइब करने दोब करने के लिए नियुक्त जानने के लिए आप अपने डॉक्टर या फार्मसिट से संस्क्र कर सकतेêts आपके दोस्तों इस ड्रॉप का डोस्त आपकी उमर और नेड़ धरत रहता है इसलिए आप अपने आख़ों की समस्या अपने डॉक्टर को बताकर इस ड्रॉप का डोस्ते निच्चित कर ले इसे अपने मन से घर पर न ले साउड इफेक्ट इस ड्रॉप के इस अपने डॉक्टर से संपरक करे इस ड्रॉप की स्तुमाल से आख़ों में जलन आखों में सुझा लाना दूल्दी दुरॉष्टी होना आख या लाल होना यह कुस साउड इफेक्ट हो सकते प्रेकोशन इस ड्रॉब को उज़ करते समय साउधानिया अगर आपको इस ड्रॉब की इस तमाहल से कोई सैट फटता है या फिर आपको इस ड्रॉब में मौझूद कंटेंस अलर्जी है तो आप इस ड्रॉब का यूज़ना करें अगर आप पहले से कोई आनने ड्रॉप मेडिसीन टैबलेट से रप ले रहे हो तो उसकी सुष्णा अपने डॉक्टोर को आवश्य दे इस ड्रॉप को केवल एक्स्टेनर यूज करे इस ड्रॉप को इस्तमाल करने से पहले से अच्छी तरह से शेक करे और बाद में यूज कर करें दोस्तों अगर आपको इस वीडियो से helpful information मिली हो तो वीडियो को लाइक करें और माय फार्माटीप से यूटूब चैनल को सब्सक्राइब करें इस चैनल पर आपको हमेशा मेडिसीन डूस मिलते रहेंगे थैंक यू फॉर वाचिंग इस वीडियो